मतलब कि हमारे जो घर के जो छत के पंखे होते हैं उसके अंदर हम जो capacitor को लगाते हैं उस capacitor का हम कैसे चयन करें। दोस्तों आज के इस वीडियो के पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैंने आपको यह बताया था कि हम जब नए फैन को लाते हैं तब तो वो तेज स्पीड में चलते हैं, पर कुछ समय के बाद में वो धीरे धीरे चलने लग जाते हैं। और उसके अंदर मैंने आपको कुल चार से पाँच मुख्य कारण बताए थे और आपको स्टेप बाय स्टेप बताया था कि आपको कैसे चेक करना है कि आपके फैन की स्पीड जो है वो स्पीड धीरे क्यों गई। और उसी वीडियो के अंदर मैंने जो चार पाँच पॉइंट बताए थे उन पॉइंट्स के अंदर हमारे दो पॉइंट एक capacitor के ऊपर और एक वोल्टेज के ऊपर था। capacitor के ऊपर यह था कि कभी हमारा capacitor जो है वो वीक हो जाए तो भी हमारे फैन की स्पीड कम हो जाएगी। इसके अलावा एक और था जिसके अंदर मैंने बताया था कि अगर हमारे घर के वोल्टेज कम आ रहे हैं तो भी हमारे जो फैन है उस फैन की जो स्पीड है वो स्पीड कम हो जाती है। और अगर आपके घर में भी वोल्टेज की समस्या है और वोल्टेज की समस्या होने के कारण आपकी जो फैन की स्पीड है वो स्पीड कम हो चुकी है तो उस समय आप क्या कर सकते हैं, हमारे जो फैन का capacitor है इस capacitor को एक बड़े capacitor से चेंज कर सकते हैं। अब आपको उस समय कितने का capacitor लगाना है वो आज के इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे। दोस्तों अगर आप कहीं पे भी इलेक्ट्रिकल के अंदर काम या फिर पढ़ाई कर रहे हैं तो एक नियम मैं आपको बता रहा हूँ, ये आपके हमेशा काम आएगा। कोई भी दोस्तों हमारी मोटर है, चाहे वो हमारे घर का फैन हो या फिर हमारे पानी की मोटर, कोई भी मोटर हो, उसकी जो स्पीड होती है उस मोटर की वो कितनी तेज चलेगी वो हमेशा डिपेंड करती है वोल्टेज के ऊपर। मतलब वोल्टेज बढ़ेगा तो हमारी जो स्पीड है वो स्पीड भी बढ़ेगी, अगर वोल्टेज कम होगा तो हमारी जो स्पीड है वो स्पीड भी कम हो जाएगी। पर हमारी जो मोटर का टॉर्क होता है वो टॉर्क हमारा डिपेंड करता है करंट के ऊपर कि अगर हमारी मोटर ज़्यादा करंट लेगी तो वो मोटर हमारी ज़्यादा टॉर्क की होगी और कम करंट लेगी तो हमारी कम टॉर्क की होगी। ये टॉर्क क्या होता है इसके ऊपर हम अलग वीडियो के अंदर बात करेंगे, पर यह पॉइंट आपको पता होना चाहिए मोटर की जो स्पीड है वो स्पीड हमारे वोल्टेज पे पूरी पूरी निर्भर करती है। अगर वोल्टेज हमारे घर पे कम आ रहा है तो स्पीड ही कम हो जाती है और यही चीज़ हमारे Ceiling fan पे भी लागू होती है। तो दोस्तों अब हम जान लेते हैं कि अगर हमारे घर पे दो सौ बीस वोल्टेज आ रहे हैं तो हमको Ceiling fan में कितने capacitor लगाना है और अगर हमारे घर पे एक सौ अस्सी वोल्टेज आ रहे हैं तो हम कितने का capacitor लगाएंगे। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी जानकारी मैं देना चाहता हूँ। कई लोगों के मन में ये कंफ्यूजन होता है, किसी किसी capacitor पे इस तरीके से लिखा होता है, जैसे ये लिखा हुआ है टू पॉइंट फाइव यू और एफ ऐसे लिखा हुआ है, और अगर आप ये दूसरा capacitor देखोगे तो इस पे लिखा हुआ है two point five zero M F D, और किसी किसी capacitor पे आपको इस तरीके से दिखेगा टू पॉइंट फाइव और ये यू, फिर इस तरीके से आपको दिखेगा। तो ये जो तीनों चीजें ना दोस्तों, ये तीनों चीजें सेम है। इन तीनों का मतलब ही होता है हमारा एम एफ डी मतलब माइक्रोफेराइड। अगर आपके इन तीनों में से कुछ भी लिखा हुआ है तो आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, तीनों एक ही चीज है। तो दोस्तों अब हम फॉर्मूले की बात कर लेते हैं कि capacitor सिलेक्शन में हमारा कौन सा फॉर्मूला काम आएगा। तो दोस्तों हमारा स्टार्टिंग capacitor निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है हमारा पावर इंटू एफिशिएंसी इंटू एक हज़ार। इसमें हम भाग करते हैं वोल्टेज को स्क्वायर करके और साथ में हमारी फ्रीक्वेंसी को मल्टीप्लाई करके। तो दोस्तों ये काफी सिंपल सा फॉर्मूला है। हम इसके अंदर हमारे फैन की वैल्यू और वोल्टेज को पुट करके हमको कितने का capacitor लगाना है वो हम जान लेंगे। दोस्तों आपको अच्छे समझ में आए तो हम एक सौ अस्सी और दो सौ बीस वोल्टेज दोनों का उदाहरण लेके चलेंगे। तो दोस्तों फॉर्मूले के अनुसार सबसे पहले हमको पावर चाहिए। पावर का मतलब हमारा जो उपकरण है उस उपकरण के वाट कितने हैं। दोस्तों ये जो वॉट है ये वॉट आपको आपके फैन के ऊपर मिल जाएंगे। जैसे कि हमारे फैन है, इस फैन पे यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये हमारा अट्ठावन वॉट का फैन है। इसी तरीके से दोस्तों आपको भी आपके फैन के ऊपर मिल जाएगा। अगर आपको नहीं मिलता है फिर भी हमारे जो फैन अधिकतर होता है वो साठ से सत्तर वॉट के बीच के ही होते हैं। तो मैं यहाँ पे उदाहरण के लिए सत्तर वॉट का फैन मान के चलता हूँ। इसके साथ में दोस्तों यहाँ पे एन लिखा हुआ है, इस एन का मतलब है हमारी एफिशिएंसी। तो ये एफिशिएंसी के लिए आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है, आप यहाँ पे डायरेक्ट अस्सी से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। इसके बाद में दोस्तों मल्टीप्लाई एक हज़ार है तो यहाँ पे हम सीधा का सीधा एक हज़ार से मल्टीप्लाई कर देंगे और नीचे हम कर देंगे भाग। और भाग करने के साथ में यहाँ पे क्या करना है, हमको वोल्टेज का स्क्वायर करना है। वोल्टेज का स्क्वायर का मतलब हमको वोल्टेज को दो बार मल्टीप्लाई करना है। तो मैं सबसे पहले एक उदाहरण लेकर चलता हूँ दो सौ बीस वोल्टेज का। तो मैं यहाँ कर देता हूँ दो सौ बीस इंटू दो सौ बीस, ठीक है। और साथ में हमको यहाँ पे फ्रीक्वेंसी लिखनी है, तो फ्रीक्वेंसी हमारी इंडिया की फिफ्टी हर्ट्ज फिक्स होती है, तो यहाँ पे मैंने फिफ्टी हर्ट्ज लिख ली। तो आपको इस फॉर्मूले के अंदर सिर्फ दो चीज़ें पता होनी चाहिए। पहली चीज़ तो आपके पंखे के वॉट, जो कि मैंने यहाँ सत्तर वॉट लिखे। दूसरी चीज़ आपके घर के अंदर कितना वोल्टेज आ रहा है, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया दो सौ बीस वोल्टेज। दोस्तों अगर आपके पास मल्टीमीटर नहीं है वोल्टेज को चेक करने के लिए, तो मैं आपको बता दूं आप कैसे वोल्टेज को पता कर सकते हैं। आप जाएंगे आपके घर पे जो डिजिटल मीटर लगा हुआ है, वो डिजिटल मीटर के अंदर आपको पता है बटन होता है, तो जब आप उस बटन को दो तीन बार दबाएंगे तो आपको वहाँ पे वोल्टेज भी शो कर देगा, तो आप वहां से आपके घर के वोल्टेज को पता कर सकते हैं। दोस्तों इस दो सौ बीस के साथ में हम एक सौ अस्सी वोल्टेज के पंखे का भी capacitor को चेक कर लेते हैं। उसके लिए दोस्तों में क्या करना है, हमारी जो ऊपर की वैल्यू है वो बिल्कुल सेम की सेम रहेगी, क्योंकि हमारा पंखा सत्तर वॉट का ही है, ये अस्सी फिक्स वैल्यू लिखनी है, ये एफिशिएंसी है। इसके साथ में आप एक हज़ार को मल्टीप्लाई करके और यहाँ पे भाग करके अब यहाँ पे आपको वोल्टेज सही लिखना है। तो अब हम मान लेते हैं कि हमारे घर के अंदर ओनली एक सौ अस्सी वोल्टेज आ रहा है, तो एक सौ अस्सी इंटू एक सौ अस्सी कर दूंगा और साथ में मेरे को फिफ्टी हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी ये, ये की यही रखनी है। तो इस तरीके से मैंने फॉर्मूले में वैल्यू रख ली। तो दोस्तों इसको फटाफट से सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे इसको अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हो जाएगा आठ सात छप्पन और साथ में एक दो तीन चार पाँच, तो यहाँ पे मैं पाँच जीरो लिख दूंगा, एक दो तीन चार पाँच। और इसी के साथ में मैं अगर इन तीनों का नीचे का मल्टीप्लाई करूंगा तो यहाँ पे जो मेरी वैल्यू आएगी, ये मैंने पहले कैलकुलेटर से कर रखी है ताकि हमारा ज़्यादा समय खराब ना हो, तो यहाँ पे जो मेरी वैल्यू आएगी वो कुछ इस प्रकार से आएगी चौबीस लाख बीस हज़ार। तो मैंने इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लिया। और सेकंड चीज़ मैं यहाँ पे इसको सोल्व करूँ एक सौ अस्सी वोल्टेज वाले को, तो हमारी जो ऊपर की वैल्यू है वो बिल्कुल सेम रहेगी, क्योंकि हमारे पंखे के वोल्ट बिल्कुल सेम है। तो यहाँ पे मैं ऊपर की वैल्यू बिल्कुल सेम की सेम लिख दूंगा। इसके साथ में मैं जो नीचे की संख्या है इसको मल्टीप्लाई कर लूंगा, तो एक सौ अस्सी वोल्टेज इंटू एक सौ अस्सी voltage into fifty hertz frequency. तो इसको मल्टीप्लाई करने के बाद जो मेरी संख्या आई वो आई एक सौ बासठ और एक दो तीन चार चार जीरो आ गए। तो दोस्तों अब मैं इन दोनों को भाग लगा दूंगा और मेरे को माइक्रोफैराड पता चल जाएगा कि मेरे को कितने का capacitor लगाना है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं इसका भाग लगा देता हूँ। तो मैंने ऊपर की संख्या पहले लिख दी है और मेरे को भाग किसमें लगाना है, ये लगाना है चौबीस बीस और तीन जीरो। तो इसको जैसे भाग लगाए तो मेरे capacitor की जो वैल्यू आई, मतलब कि अगर मैं मेरे सत्तर वोल्ट के पंखे को दो सौ बीस वोल्टेज पे चलाता हूँ तो मैं वहाँ पे two point three one microfarad का capacitor लगाऊंगा। दोस्तों यहाँ पे आपको एज it is इस साइज का capacitor नहीं मिलेगा, तो आप यहाँ पे इसको प्लस माइनस पाँच परसेंट लेके चल सकते हैं, क्योंकि हम सभी को पता है capacitor पे भी ये चीज लिखी है प्लस माइनस फाइव परसेंट। तो यहाँ पे मैं आसानी से टू पॉइंट फाइव माइक्रोफैराड का capacitor को भी लगा सकता हूँ। अब दोस्तों एक सौ अस्सी वोल्टेज वाले फैन को चेक कर लेते हैं कि इसके अंदर मेरे को कितने capacitor लगाना है। तो इसके लिए भी मैं वापस से इसको भाग करूंगा, तो छप्पन और ये पाँच जीरो हो गए और भाग करा एक सौ बासठ और एक दो तीन चार। तो इसको भाग करने के बाद दोस्तों जो मेरी वैल्यू आई वो आई थ्री पॉइंट फोर फाइव माइक्रोफैराड। तो दोस्तों अब आपको साफ पता चल गया है कि अगर हमारे वोल्टेज कम आ रहे हैं तो हम capacitor की वैल्यू को आसानी से बढ़ा सकते हैं, और वो कितना बढ़ाएंगे वो हमने आज सॉल्व करके देख लिया। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हमने क्या जाना, सबसे पहली चीज़ हमने यह जानी कि हमारी कोई भी इलेक्ट्रिकल की मोटर होती है उसकी जो स्पीड होती है, मोटर कितनी तेज घूमेगी वो हमारी डिपेंड करती है वोल्टेज के ऊपर। अगर हमारा वोल्टेज बढ़ेगा तो हमारी स्पीड भी बढ़ेगी, वोल्टेज कम होगा तो हमारी स्पीड है वो स्पीड भी कम हो जाएगी। तो इसी के साथ में हमने यह जाना कि अगर हमारे घर के वोल्टेज कम आ रहे हैं और हमारा Ceiling fan धीरे चल रहा है तो हम वहाँ पे capacitor की वैल्यू को बढ़ा के हमारे Ceiling fan की स्पीड को भी बढ़ा सकते हैं, और capacitor की वैल्यू कितनी बढ़ेगी उसके लिए हम ये फॉर्मूला उपयोग में ले सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ बेहतर जानकारी मिली होगी। दोस्तों इस वीडियो खत्म करने से पहले आपके लिए काफी महत्वपूर्ण सोचना है कि अगर आप कहीं भी इलेक्ट्रिकल या फिर मैकेनिकल फील्ड की पढ़ाई या फिर जॉब कर रहे हैं तो हमने एक वेबसाइट स्टार्ट करी जिसका नाम है W W W dot engineering Dost dot com.
दोस्तों इस वेबसाइट पे आपको काफी अच्छे hindi में इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल से जुड़े आर्टिकल मिलेंगे और आपको यहाँ पे जो भी आर्टिकल मिलेंगे वो इतने आसान शब्दों में होंगे कि यहाँ पे कोई आठवीं या दसवीं क्लास के लड़के भी जाकर इनको पढ़ते हैं वो भी अच्छे से इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल को समझ जाएंगे। तो दोस्तों एक बार हमारी वेबसाइट से जरूर जुड़िए। इसके लिए आप गूगल पे जाकर सर्च मार सकते हो इंजीनियरिंग दोस्त। और आपको वेबसाइट कैसी लगी प्लीज हमें वहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा इस वीडियो को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपको कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति इलेक्ट्रिकल जुड़ा तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो अगर आप hindi में देखना पसंद करते हैं आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।